हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम सॉल्व करने वाले हैं NEET 2020 का क्वेश्चन नंबर 162। तो ये physics का क्वेश्चन है। A point mass m is moved in a vertical circle of radius r with the help of a string. The velocity of the mass is root seven g r at the lowest point. The tension in the string at the lowest point is. तो हमें फाइंड आउट करना है टेंशन इन द स्ट्रिंग। तो मान लेते हैं एक पॉइंट मास जिसको हमने vertical circle में मूव कर पाया कुछ। ये है हमारे पास एक सर्कल और मान लेते हैं यहाँ पे हमारे पास इस स्ट्रिंग से हमने इस मास को बांधा हुआ है। सो, uh, इस पार्टिकल को जब हम मूव कराते हैं तो ये सबसे lowest point पे कह रहा है कि इसकी वेलोसिटी गिवन है हमें √7gr के इक्वल, और हमारे पास जो गिवन डेटा है वो है कि इसका जो रेडियस है वो है आर के इक्वल। अब हमें इसमें इस स्ट्रिंग के अंदर, ये बेसिकली जो स्ट्रिंग है ये हमारे पास जैसे हम आ, किसी भी आ, पत्थर ले लेते हैं उसमें धागा बांध के ऐसे गोल घुमाते हैं ना, तो उसी तरह से हम इसको घुमा रहे हैं। और ये जो स्ट्रिंग की लेंथ है वो आर के इक्वल होगी, तो ये रेडियस हो जाएगा सर्कल का। अब इस स्ट्रिंग के अंदर हमें टेंशन निकालना है, कितना टेंशन। तो यहाँ पे जैसा कि हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एक और फोर्स लग रहा होगा, नीचे की तरफ लगेगा एम जी और ऊपर की तरफ लगेगा टेंशन। और ये क्योंकि सर्कुलर मोशन कर रहा है तो सर्कुलर मोशन में घूमने के लिए एक जो फोर्स रिक्वायर्ड होता है वो होता है हमारे पास सेंट्रीपिटल फोर्स, जिसको हम कहते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स, जो कि होता है m v square by r के इक्वल, जहाँ पे एम होता है मास और वी है हमारे पास वेलोसिटी, are वो जो हमारे पास सर्कुलर मोशन है उसका रेडियस, तो सर्कल का रेडियस। ओके, तो अब यहाँ से हम देख रहे हैं कि यहाँ ऊपर की तरफ टी लग रहा है और नीचे की तरफ एम जी लग रहा है। तो हम क्या करेंगे, टी में से एम जी को माइनस करेंगे और वही जो फोर्स आएगा वो क्या करेगा, इसको सर्कुलर मोशन में घुमाने में हेल्प करेगा। तो हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं इसको। T minus m g equals to कितना होना चाहिए हमारा, m v square by r के इक्वल। तो अब यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास गिवन है T minus m g equals to m, और वी की वैल्यू हमें क्या गिवन है, √7gr। तो वी की वैल्यू हमारे पास है √7gr, इसका स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 7gr। तो m into seven g r divided by r, ये आर से आर कैंसिल, तो अब हो गया ये t minus m g equals to seven m g. इस एम जी को दूसरी तरफ लेके जाएंगे, t equals to seven m g plus m g. तो हमारे पास टी की वैल्यू आ जाएगी एट एम जी। तो टेंशन जो होगा स्ट्रिंग में वो हो जाएगा एट एम जी के इक्वल। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो सी हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा।